नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आज की मेरे इस वीडियो में। तो दोस्तों, बाजार में आप चौतरफा बिकवाली यानी कि गिरावट का माहौल देख ही रहे हो और मैंने आपसे कहा था कि जब तक 18,100 नहीं आएगा मैं बाजार में खरीदारी नहीं करूंगा, मैं सिर्फ सेल ऑन राइस करूंगा। और फाइनली आज बाजार ने 18,100 का लेवल, लेवल टच कर दिया, बल्कि 100 से नीचे अट्ठारह हजार जीरो अड़सठ यानी कि 18,100 से नीचे भी साहब बाजार आया। फिर एक रिकवरी आई और बाजार को एक बार तो बैंक निफ्टी को ग्रीन तक ले जाने में कामयाब हो गई। तो ओवरऑल दोस्तों 1800 आया और मैंने फिर हल्की फुल्की बाइंग स्टार्ट कर दी। अब ऐसे में सवाल ये उठता है कि आगे बाजार कैसा रहेगा। देखो दोस्तों, इस समय जो हालात बने हुए हैं वो कोरोना के कारण बने हुए हैं। आपको पता ही है कि इस समय जो कोरोना की न्यूज चल रही है उसके कारण ये हालात पैदा हुए हैं, उसी कारण हमारे भारतीय बाजार गिर रहे हैं। रशिया यूक्रेन इन्फ्लेशन वगैरह जो बहुत सारी बैड न्यूज थी ऑलरेडी डिस्काउंटेड है। आरबीआई रेट हाइक करेगा, ऑलरेडी डिस्काउंटेड है, वो तो मेरे ख्याल से मैक्सिमम चीजें डिस्काउंटेड है। ये जो नया खतरा आया है कोरोना का, इसको लेकर थोड़ा सा भय और चिंता का माहौल है, जिस कारण बिकवाली का प्रेशर बना और बाजार ने आपको दबाव दिखाया, यानी कि बाजार गिरावट में चले गए और 1800 का एक लेवल बनाया। अब साहब इसके विपरीत अगर आप देखोगे FII और DII का डाटा, ये दोनों भाई बड़े चालाक निकले, दोनों भाई बड़े चालाक निकले, पैनिक दिखा के साहब माल उठा के ले गए। जी हाँ दोस्तों, दोनों के दोनों माल उठा के ले गए। एक भाई ने FII ने 968 करोड़ के आसपास की बाइंग करी, ऊपर नीचे कुछ फिगर हो तो देख लेना, और दूसरे DIIs भाई ने 2200 करोड़ का माल ले लिया साहब पैनिक में, 2200 करोड़। पैनिक को ये जो माहौल होता है ना जब बाजार गिरता है, तो ऐसे में अच्छे अच्छे स्टॉक को आपको सिलेक्शन करना चाहिए। जो अच्छे स्टॉक हैं जैसे गिर रहे हैं। आज भी मैंने थोड़ा सा एक स्टॉक लिया, आपको बीईएल मैंने थोड़े से स्टॉक उठाए और आपको स्क्रीनशॉट भी भेजा। तो ये गिरावट एक अपॉर्चुनिटी होती है। तो दोनों भाई साहब माल ले गए। अब शाम को जब डिस्कस करेंगे व्हाट्सएप और टेलीग्राम पे, तब हम समझेंगे कि आखिर इन्होंने किस तरह काम किया, इंडेक्स ऑप्शन कैसे करा इन्होंने, बेचा या नहीं बेचा, क्योंकि अभी तक तो भरमार है इनके पास इंडेक्स ऑप्शन की। आज देखेंगे इंडेक्स ऑप्शन इन्होंने बेचा है या नहीं बेचा या और ले गए।
या और लेके गए हैं, सारी चीजें व्हाट्सएप पे क्लियर होंगी। फिलहाल मैं तो आपसे यही कहूंगा कि फिलहाल मेरा जो बॉटम था, शॉर्ट टर्म बॉटम 18,100 का, वो बाजार ने टच कर दिया है। इसके नीचे अगर बाजार ट्रेड करेगा तो मैं सारी लॉन्ग पोजीशन से, स्पेशली ट्रेडिंग की पोजीशन से निकल जाऊंगा और फिर एक नया साफ अपनी रणनीति बनाऊंगा जो आपको बता दूंगा वीडियो के माध्यम से। फिलहाल मुझे लगता है कि शॉर्ट टर्म 18,100 का एक बॉटम हो चुका है और यहां से बाजार एक रैली दिखा सकता है जिसको प्री बजट रैली भी कहोगे, यानी कि कह सकते हैं। अब देखने वाली बात यह होगी कि जो कोरोना के केसेस चाइना में हैं वो साहब यहां कितने बढ़ते हैं। वैसे यहां के जो मेरे ख्याल से बड़े-बड़े डॉक्टर्स हैं, जैसे एम्स के बहुत बड़े डॉक्टर हैं, उनका बयान आया है कि साहब यहाँ के जो लोग हैं या यहाँ के जो पब्लिक है उसको घबराने या चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। और ये जो कोरोना का वेरिएंट है बी ए सेवन ऐसी कुछ नाम है, ये साहब सिर्फ चाइना तक ही सीमित है। यहाँ ऑलरेडी मेरे ख्याल से उस तरह के वेरिएंट थे, तो इससे ज़्यादा घबराने और चिंता करने वाली कोई आवश्यकता उन्होंने नहीं कही है कि लॉकडाउन नहीं लगाया जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होगा कि पहले जैसी स्थिति आए, ऐसा कुछ नहीं होगा। और यही चीज़ साहब FII DII भांप रहे हैं। उन्हें पता है कि शॉर्ट टर्म ये साहब पैनिक है, कुछ दिनों में साहब चीज़ें नॉर्मल हो जाएंगी, क्योंकि इस समय हमारे पास कोरोना की वैक्सीन है, पहले कोरोना की वैक्सीन नहीं थी। अब सवाल ये भी है कि चाइना में ये वैक्सीन क्यों नहीं असर कर रही, तो बहुत सारे कारण हैं दोस्तों कि चाइना में असर क्यों नहीं कर रही। वहां के वेरिएंट्स अलग-अलग हैं, उनका खान-पान अलग है, उनकी साहब रोग प्रतिरोधक क्षमता हमारे देश की तुलना में थोड़ी सी कम या ज़्यादा हो सकती है। अलग मैटर है, हर देश का अलग मैटर है ज्योग्राफिकल हिसाब से। तो अब देखना यह होगा कि हमारी सरकार किस तरह इस स्थिति पर नियंत्रण करती है और साहब हमारे FII DIIs क्या करते हैं और बाजार क्या है सो 1800 का बॉटम फिशिंग करके, शॉर्ट टर्म बॉटम फिशिंग करके यहां से ऊपर जाएगा, जो प्री बजट रैली होगी। तो देखेंगे शाम को, इनका पूरा डाटा खंगालेंगे और शाम के साथ, शाम के वक्त आपके साथ करूंगा डिस्कस। तब तक दीजिए मुझे इजाजत, नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ होगी मुलाकात, तब तक इंतजार। फाइनली नमस्कार।